हेलो एवरीवन, डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ की POLITICAL SCIENCE का जो हमारा chapter नंबर 8 है, पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन, इसको हम करने वाले हैं। एक बार syllabus देख लीजिए आप। देखिए syllabus आपका वैसा ही है जैसा आपके NCERT में दिया हुआ है, इसमें कोई बड़े बदलाव नहीं है इस chapter में, तो जैसा आपको NCERT में दिया है आपको वैसे ही पढ़ना है, ठीक है। कोई इसमें खास ऐसी चीज़ है नहीं न्यू। और आपको कुछ डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, टाइम निकाल के रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा। अगर आप कुछ पूछना चाहें, मुझसे बात करना चाहें तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे, और इंस्टाग्राम पे मेरा यूज़र आईडी है Eklavya study point, आप इस नाम से सर्च करके मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा नाम है satender pratap। तो चलिए, अ, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जो भी आपको बताऊंगा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी आपको नोट डाउन करना चाहो तो नोट डाउन कर सकते हो, बाकी आप लिख के इसको याद कर सकते हैं। देखिए 1960 के दशक से पर्यावरण के मसले ने जोर पकड़ा। अब क्या था भाई कि पर्यावरण के मसले को लेकर अगर हम 100 साल 200 साल पीछे जाएं तो ये कोई मुद्दा ही नहीं माना जाता था, क्योंकि जनसंख्या जितनी आज के समय में है इतनी 100-200 साल पहले नहीं होती थी, ठीक है। पहले जनसंख्या कम थी, पर्यावरण की ऐसी समस्याएं भी नहीं थी। ये तो अब हमें समझ में आने लगी है कि हमने, अ, बहुत ज़्यादा मतलब पॉल्यूशन को फैलाया है, जिसकी वजह से पर्यावरण जो है वो दूषित हो रहा है। तो ये बात है कि 1960 के दशक से पर्यावरण के मसले ने जोर पकड़ा। अब पर्यावरण के मसले पर विभिन्न देश बात करने के लिए तैयार हो गए हैं। अब तैयार क्यों हो गए हैं भाई विभिन्न देश, आप सभी जानते हैं, क्योंकि ये जो पर्यावरण की जो समस्या है ये किसी एक देश के नहीं, ये पूरी दुनिया भर में ये पॉल्यूशन, अ, और वनों की कटाई, पॉल्यूशन, बांध, कई तरह की चीज़ें हैं इसमें पर्यावरण वाले chapter में, वो सारी समस्या दुनिया भर के देशों के सामने आ रही है। आगे आप विस्तार से समझाऊंगा तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं पर्यावरण में विभिन्न समस्याएं। तो पर्यावरण में कौन सी समस्याएं हैं सबसे पहले आपको ये समझना है। देखिए एक तो ये है कि जो कृषि योग्य भूमि है अब ये घट रही है। पहले क्या होता था कि ज़मीन बहुत ज़्यादा थी, लोगों की जनसंख्या कम थी, तो ऐसे में ज़मीन बहुत ज़्यादा होती थी, कृषि योग्य भूमि भी बहुत ज़्यादा थी। लेकिन अब क्या है, जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ी है। जैसे क्या है, ज़मीन थोड़ी बढ़ती है, ज़मीन तो उतनी ही रहेगी, लेकिन जनसंख्या बढ़ी है, तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि संसाधन घटने लगे हैं, कृषि योग्य भूमि जो है वो घटने लगी है। इसके बाद है कि चरागाह में चारे खत्म हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये इसका रीज़न भी यही है, जनसंख्या ब-, बढ़ रही है। जो मत्स्य भंडार जो है घट रहा है, क्योंकि ज़्यादातर मछलियां जो है वो मारी जा रही हैं, पकड़ी जा रही हैं और बहुत ही ज़्यादा स्पीड में पकड़ी जा रही हैं, इसीलिए मत्स्य भंडार जो है वो भी क्या हो रहा है, धीरे धीरे घट रहा है। जल जो है वो प्रदूषित हो रहा है, ये आप सभी जानते हैं, क्योंकि पृथ्वी में जल तो बहुत ज़्यादा है लेकिन पीने योग्य जल जो है वो काफ़ी कम है। और कई देशों में तो आप ये देखो कि पीने योग्य स्वच्छ जल भी उपलब्ध नहीं है, इतनी ज़्यादा जल की समस्या हो रही है। जल की कमी हो रही है, ये भी एक पॉइंट है। और ठीक है, खाद्य उत्पादन जो है उसमें भी कमी आ रही है पहले के मुकाबले। विकासशील देशों में पीने का स्वच्छ पानी उपलब्ध नहीं है और बहुत सारे लोगों की मौत हो जाती है गंदे पानी से होने वाली बीमारियों के कारण। ठीक है, तो ये भी एक पॉइंट है, इसे भी याद रखना है। वनों की क्या हो रही है, बहुत ज़्यादा कटाई हो रही है, बहुत ज़्यादा इमारती लकड़ी के चक्कर में उसको काटा जा रहा है, जिससे कि क्या हो रहा है, पर्यावरण जो वो प्रदूषित हो रहा है। जैव विविधता को बहुत हानि पहुंची है, वो तो पहुंचेगी। देखो क्या सीन है कि आपको पता है कि जो जैव विविधता होती है, वन वन कहीं ना कहीं उसमें बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं। अब वनों को बहुत ज़्यादा काटा जा रहा है, जंगल खत्म हो जाएंगे तो जंगली जीव खत्म हो जाएंगे, तो धीरे धीरे जैव विविधता जो है वो प्रभावित होगी। तो वही हुआ है कि जैव विविधता जो है वो बहुत ज़्यादा उसको हानि हुई है। ओजोन परत में छेद हो रहा है, जिससे क्या है कि पर आप ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। इसको ओजोन परत वाला भी टॉपिक डीप पढ़ाऊंगा आपको, आगे समझाऊंगा। ठीक है, तो देखो ये जो थी ये पर्यावरण को लेकर समस्या थी, इतनी सारी समस्या। एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, एक बार आप स्क्रीन पे देख लो, ये सारी समस्याएं, ठीक है, ये सारी समस्याएं। आगे देखते हैं, पर्यावरण की ये समस्याएं विभिन्न देशों की सरकारों के द्वारा ही सुलझाया जा सकता है। पर्यावरण की जो समस्या है, आप सोच रहे होंगे कि कई सारे टॉपिक तो ऐसे हैं जो कि ज्योग्राफी में पढ़ाए जाते हैं, फिर हम यहाँ पे इनको क्यों पढ़ रहे हैं? तो रीज़न ये है कि जो पर्यावरण की समस्या है, हो सकता है कुछ टॉपिक ज्योग्राफी में आपको देखने को मिलते हो, लेकिन बात यह है कि इन समस्याओं को आखिर सुलझाएंगे कौन, कैसे सुलझाया जाएगा? तो सुलझाने के लिए विभिन्न देशों की सरकारें ही सामने आएंगी, सरकारों को ही सुलझाना है, इसीलिए इसको हम राजनीति में यानी POLITICAL SCIENCE के अंदर इस टॉपिक को हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको हम क्या कर रहे हैं, राजनीतिक मुद्दा माना जाता है। एक बार क्या हुआ कि विद्वानों का एक समूह था, एक ग्रुप था जिसका नाम है क्लब ऑफ रोम। इन्होंने उन्नीस, ये रोम है, ठीक है, क्लब ऑफ रोम, इन्होंने 1972 में एक बुक लिखी थी जिसका नाम था लिमिट्स टू ग्रोथ। ये बुक इन्होंने लिखी थी। इसमें इन्होंने क्या किया था, इस बुक, बुक में इन्होंने ये दर्शाया था, बताया था कि जो जनसंख्या है, जनसंख्या जो बढ़ रही है तेजी से, जितनी तेजी से जनसंख्या बढ़ रही है उतनी ही तेजी से संसाधन जो है वो कम हो रहे हैं, घट रहे हैं। अगर हम इसी तरीके से, मतलब अगर हम मतलब जनसंख्या पे कंट्रोल नहीं करेंगे तो हो सकता है आने वाले समय में संसाधनों के चक्कर में युद्ध होने लग जाए। तो ये इन्होंने इस बुक में समझाया था, ठीक है। और इसके बाद क्या है कि यूएनईपी ने पर्यावरण से संबंधित मुद्दों पर सम्मेलन करवाए हैं। अब कई बार पेपर में ये पूछ लेते हैं कि बताइए यूएनईपी जो है इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो यूएनईपी का जो फुल फॉर्म है वो है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। इसको अगर हम इंग्लिश में बोलें तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है। इस तरीके से भी आप याद रख सकते हो। अब बात करते हैं रियो सम्मेलन। अब देखो ये जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपके पेपर में आता है रियो सम्मेलन। रियो सम्मेलन क्या है, ये ब्राजील के रियो डी जनेरियो में एक सम्मेलन हुआ था 1992 में, इसीलिए इसको रियो सम्मेलन भी कहा जाता है क्योंकि ब्राजील के रियो डी जनेरियो में हुआ था, ठीक है।
तो चलिए समझते हैं कि भाई ये रियो सम्मेलन आखिर है क्या, इसमें क्या बातें थी, तो देखते हैं। देखिए 1992 में रियो सम्मेलन ब्राजील के रियो डी जनेरियो में हुआ था। यू यूएनओ का पर्यावरण और विकास के मुद्दे पर यह सम्मेलन था, ठीक है। किसका सम्मेलन था? यूएनओ का। और किस मुद्दे पे था? पर्यावरण और विकास को लेकर। इसमें कितने देश शामिल हुए थे? इसमें लगभग 170 देश शामिल हुए थे। और इस सम्मेलन में हजारों एनजीओ भी शामिल हुए थे। एन एनजीओ का मतलब यहाँ पे स्वयंसेवी संगठन से, ठीक है। और इसमें कई सारी जो मल्टी मल्टीनेशनल कंपनी होती है, एमएनसी होती है, वो भी इसमें शामिल हुई थी, यानी बहुराष्ट्रीय निगम जो होते हैं वो भी इसमें शामिल हुए थे, ठीक है। ये किस चीज़ को लेकर था? ये पर्यावरण के मुद्दे को लेकर ब्राजील के रियो डी जनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में एक सम्मेलन हुआ था, जिसको हम क्या बोलते हैं? रियो सम्मेलन बोलते हैं। और हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखें, कई बार आपके पेपर में रियो सम्मेलन को पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी पूछ लेते हैं। रियो सम्मेलन को पृथ्वी सम्मेलन भी कहा जाता है, इसको अंग्रेजी में अर्थ समिट भी कहा जाता है। तो कई बार आपसे पेपर में अर्थ समिट भी पूछ सकते हैं। तो नाम तीन तीनों अलग अलग आपको लग रहे हैं, लेकिन चीज़ एक ही है, ठीक है। रियो सम्मेलन को ही हम पृथ्वी सम्मेलन या फिर अर्थ समिट भी कहते हैं। तो याद रखना, कभी पेपर में अगर दूसरी लैंग्वेज में आ जाए तो कंफ्यूज मत हो जाना। इसके बाद क्या है कि इसे इसे पृथ्वी सम्मेलन अर्थ समिट भी कहा जाता है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। आगे देखते हैं। इस सम्मेलन से पाँच वर्ष पहले यानी 1987 में एक आवर कॉमन फ्यूचर नाम से एक रिपोर्ट छपी थी, ठीक है। एक रिपोर्ट पब्लिश की गई थी आवर कॉमन फ्यूचर के नाम से। इसमें क्या था? इसमें यह बताया गया था कि जो हमारे आर्थिक विकास के आज के तरीके हैं ना, आज के समय में जो हमारे आर्थिक विकास के तरीके हैं, ये समझाया गया था कि हमारे आज के समय में जो आर्थिक विकास के तरीके हैं वो वो आने वाले समय में टिकाऊ साबित नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आज हम क्या है, आर्थिक विकास यानी विकास के लिए अंधाधुंध मतलब पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए जा रहे हैं। बस हमें क्या चाहिए? हमें डेवलपमेंट चाहिए। हम ये नहीं देख रहे कि पर्यावरण कितना प्रदूषित हो रहा है, कितना उसको नुकसान हो रहा है। अगर हम ऐसा ही करते रहे तो आने वाले समय में ये जो हमारी हरकतें हैं ये टिकाऊ साबित नहीं होगी। ऐसा इसमें चेतावनी दी गई थी 1987 में जो ये आवर कॉमन नाम फ्यूचर नाम से रिपोर्ट छपी थी इसमें, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है कि विश्व के दक्षिणी हिस्से में औद्योगिक विकास की मांग ज़्यादा प्रबल है, ठीक है। दक्षिणी हिस्से में अगर हम यहाँ पे ग्लोब बना दूं मैं पूरा, तो इसका जो बीच में से इसको डिवाइड कर देता हूँ, जो ये साउथ वाला पोर्शन है, दक्षिणी हिस्सा, यहाँ पे किस चीज़ की डिमांड ज़्यादा है? यहाँ पे औद्योगिक विकास की, ठीक है। ये विकासशील देश हैं, और जो ऊपर नॉर्थ वाले देश हैं ये क्या है, विकसित देश आते हैं इसमें ज़्यादातर, अगर आप मैप में देखोगे तो इनके ये तो ये चीज़ें कर चुके हैं, लेकिन हमें औद्योगिक विकास अभी करना है, ठीक है। इस कारण विश्व के कई भागों में खनिज उद्योगों की आलोचना और विरोध हुआ है। उदाहरण मैं आपके सामने रखता हूँ फिलीपींस का। फिलीपींस में देखिए क्या था, फिलीपींस के में कई समूह और संगठनों ने एक साथ मिलकर एक ऑस्ट्रेलिया की कंपनी थी, एक एमएनसी कंपनी थी, मल्टीनेशनल कंपनी, जिसका नाम था वेस्टर्न माइनिंग कॉरपोरेशन।
इसके खिलाफ क्या करा था, फिलीपींस में कई संगठनों ने एक विरोध यानी एक प्रोटेस्ट किया था, उन्होंने इसका विरोध किया था। और केवल ये फिलीपींस में नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी ऑस्ट्रेलिया के ही लोगों ने इस कंपनी का भी विरोध करा था। ये भी एक पॉइंट है, ये याद रखना है आपको। इसके बाद क्या हुआ, कुछ बड़े आंदोलन यानी खनिज उद्योग का आपने देखा विरोध हुआ। और ये देखो खनिज उद्योग और ये बांध वाला जो क्वेश्चन है ये आपके सैंपल क्वेश्चन पेपर जो आया है 2022 का, मैंने उसका सॉल्यूशन वीडियो बनाया है, आपने नहीं देखा तो उसे देखो, उसमें काफ़ी डिटेल में पूछा हुआ था सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन में, तो आप उसे जरूर देखिए, वहाँ मैंने ज़्यादा डीप समझाया हुआ है, ठीक है। अब देखो बांध वाला यानी कि खनिज उद्योग का विरोध हुआ है। इसके बाद बांध की बात करें तो बांध जहाँ पे दुनिया भर में बनाए जाते हैं उसके खिलाफ भी कई बार क्या हुआ है, लोगों ने आंदोलन किया है। बांध विरोधी आंदोलन जो है वो नदियों को बचाने के आंदोलन के रूप में देखा जाता है उसको। 1980 के दशक के शुरुआती और मध्यवर्ती वर्षों में विश्व का जो पहला बांध है वो वो बांध विरोधी जो आंदोलन है, सॉरी, वो कहाँ पे हुआ था, दक्षिणी गोलार्ध में हुआ था। लेकिन एक चीज याद रखना, आपकी जो सैंपल क्वेश्चन पेपर की जो आंसर की थी उसमें गलत दे दिया था, उसमें उत्तर ही बता दिया था नॉर्थ, जबकि वो दक्षिणी गोलार्ध है, याद रखना, ठीक है। NCERT जो आपको बता रही है उसको आपको ध्यान में रखना है। ऑस्ट्रेलिया में चला ये आंदोलन फ्रैंकलिन नदी, ऑस्ट्रेलिया में एक नदी है फ्रैंकलिन नदी, इसके आसपास जो वन थे उन वनों को बचाने का एक आंदोलन था जो कि वहां की जनता ने किया था, ठीक है। बांध विरोधी आंदोलन था ये, तो ये पूछ लेते हैं कई बार पेपर में, तो आपको ये भी याद रखना है। इसके बाद क्या है कि दक्षिणी गोलार्ध के देशों में तुर्की से लेकर थाईलैंड तक, दक्षिण अफ्रीका, इंडोनेशिया से लेकर चीन तक, यहाँ पे बड़े बड़े बांध बनाने की होड़ लगी हुई है, प्रोजेक्ट चल रहे हैं खूब सारे बांध बनाने की। और भारत में भी, भारत कैसे पीछे रहेगा, भारत में भी बांध विरोधी आंदोलन चलाए गए हैं। भारत में क्या था, नर्मदा बचाओ आंदोलन, आपने देखा होगा, सेकंड बुक जब मैं आपको पढ़ाऊंगा वहाँ डिटेल में है, या फिर आप मेरी लास्ट ईयर की वीडियो देख लो, वहाँ पे एक टॉपिक है नर्मदा बचाओ आंदोलन पे, कि इस नदी पे जो बड़े बड़े बांध का जो प्रोजेक्ट था उसके खिलाफ क्या हुआ था, लोगों ने आंदोलन कर दिया था क्योंकि वो विस्थापित हो रहे थे, उनकी ज़मीन जो थी वो छिन रही थी। तो ये नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है ये भारत में हुआ था, ये भी काफ़ी फेमस है। तो ये बांध विरोधी आंदोलन का ही आपके सामने एग्जाम्पल है। अब बात करते हैं नेक्स्ट, संसाधनों की भू राजनीति। देखिए क्या है, इस संसार में अलग अलग स्थानों पर अलग अलग प्रकार के संसाधन उपलब्ध है। आप देखोगे कि कहीं पे खनिज संसाधन उपलब्ध है तो कहीं पे तेल संसाधन है, कुछ देशों में इमारती लकड़ी मिल जाती है तो किसी के पास नदी, पहाड़, चट्टान मिल जाती है। तो सभी देशों में अगर देखा जाए तो अलग अलग तरह के खनिज संसाधन है और इन्हीं संसाधनों को लेकर झगड़ा जो है वो अतीत से चलता रहा है, यानी आज से नहीं पीछे से चलता आ रहा है, मतलब पिछले 100, 200, 300 साल पीछे भी जाओगे तो भी ये है। आपने देखा होगा कि जो ब्रिटेन थे या स्पेन वगैरह, ये जो है, जो पश्चिमी देश थे, ये फ्रांस वगैरह, ये दुनिया के दूसरे देशों को अपना गुलाम बनाते थे। क्यों बनाते थे? कहीं ना कहीं उसके पीछे उनके संसाधन जो थे वो इनको हथियाने होते थे, ठीक है।
आगे चलते हैं। कुछ देशों के पास वृक्ष हैं, वनस्पति हैं, जानवर, पानी इत्यादि है। तो यूरोपीय ताकतों को विश्व प्रसार का जो मकसद था वो भी संसाधन ही था। ये जो ब्रिटेन वगैरह दुनिया भर के देशों को अपना गुलाम बना रहे थे, संसाधन के लिए कर रहे थे। इमारती लकड़ी, तेल संसाधन हमेशा से महत्वपूर्ण रहे हैं। और पेट्रोलियम पर तो याद रखिए, पेट्रोलियम एक सबसे बड़ा मतलब विवाद का मुद्दा है। जिन देशों के पास पेट्रोलियम है तो कहीं ना कहीं दूसरे देश जो है वो चाहते हैं कि भाई उनके पेट्रोलियम पे उनका अधिकार हो जाए या फिर उस पर नियंत्रण बनाना चाहते हैं। अमेरिका जैसे इराक पे हमला करा था अमेरिका ने, तो ये है। और खाड़ी देशों के तेल संसाधनों का हथियाने का प्रयास जो है वो किया गया है। सऊदी अरब आपको पता है कि भाई बहुत बड़ा तेल उत्पादक है और उसके बाद इराक का भी नंबर आता है तेल उत्पादन में। तो ये भी आपको लाइन याद रखनी है क्योंकि कई बार ना शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ लेते हैं कि बताइए भाई दुनिया में सबसे बड़ा तेल उत्पादक कौन है, तो आपको ऐसे में याद रखना है सऊदी अरब। तो शॉर्ट क्वेश्चन पूछें तो ऐसे डीप पूछे जा सकते हैं, वरना लॉन्ग क्वेश्चन में आ, कम आते हैं ऐसे क्वेश्चन। इसके बाद क्या है भाई जल, जल जो है, जल भी एक महत्वपूर्ण संसाधन है। आपको पता है कि जल के बिना जीवन जो है वो संभव नहीं है। विश्व के कुछ हिस्सों में साफ पीने का पानी उपलब्ध नहीं है, इसलिए जल जो है संसा, जल संसाधन जो है वो फसाद की एक सबसे बड़ी जड़ है। और ऐसा अंदाजा लगाया जाता है, ऐसा माना जाता है कि जो थर्ड वर्ल्ड वॉर होगा, अगर कोई तीसरा विश्व युद्ध होगा तो वो किस लिए होगा, वो जल के कारण होगा, यानी उसको हम जल युद्ध की संज्ञा भी दे सकते हैं, ठीक है। जल संसाधन का जो नज़दीकी देश होते हैं वो उसका ज़्यादा दुरुपयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई नदी है, उस नदी से जल जाता है, तो नदी, जल मतलब पानी जा रहा है, ठीक है, नदी है, तो उसके आसपास के जो देश हैं जहाँ पे आसानी से वो आसपास के जो भी देश रहे होंगे जहाँ पे पानी आसानी से उपलब्ध है वो इसका दुरुपयोग करते हैं क्योंकि उनको उसकी वैल्यू नहीं है। लेकिन जहाँ पे दूर जो रहते हैं उनको क्या है, उसमें कमी होती है, वो उसकी वैल्यू करते हैं, क्योंकि जिसको पानी मुश्किल से मिलता है वो उसकी वैल्यू करता है, लेकिन जिसको बहुत आसानी से मिलता है वो उसको बहाता रहता है, बर्बाद करता रहता है। ये ये सिस्टम है, ठीक है। इसके बाद पानी को लेकर हिंसक झड़प भी हुई है। इसके लिए आपके सामने एक एग्जाम्पल भी है। 1950 से 1960 के दशक में इजराइल, सीरिया और जॉर्डन के बीच में युद्ध हुआ था। तुर्की, सीरिया, इराक के बीच में फरात नदी जो है उसके पानी को लेकर विवाद है। इसके बाद बात करते हैं रियो सम्मेलन जो हुआ था, इसमें यह बात खुलकर सामने आ गई थी कि उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध के देशों के सामने अलग अलग समस्याएँ और चुनौतियाँ हैं। अब मैं आपको समझाऊं दोबारा कैसे। देखो, अगर मैं यहाँ पे बना दूं, मान लीजिए ये गोलार्ध है, ये ग्लोब है, इसमें पूरी पृथ्वी है, ठीक है। जो ऊपर है यानी नॉर्थ है और नीचे जो है वो साउथ है। जो नॉर्थ में आते हैं ये डेवलप्ड देश हैं, यानी ये वो देश हैं जो विकास कर चुके हैं, और ये जो साउथ में आते हैं ये डेवलपिंग है, यानी ये विकास कर रहे हैं। तो यहाँ पे अब औद्योगिकरण आई आ, आने लगी है और यहाँ पे तो ये चीज़ें पहले ही हो रखी है। यहाँ पे क्या है, ऊपर वाले देशों में ये समस्या नहीं है।
नीचे वाले जो देश हैं उनमें ये समस्या है कि इनको गरीबी से भी लड़ना है, इनको रोजगार की समस्या है, इनके यहाँ पे औद्योगिकरण की समस्या है, कई तरह की समस्या है। लेकिन जो ऊपर के देश हैं यानी जो नॉर्थ के हैं उनके पास ये समस्या नहीं है, वो डेवलप हैं, उनके पास बड़ी बड़ी मशीनरी है, टेक्नोलॉजी है, सब कुछ है उनके पास। तो दोनों की समस्या और दोनों की जो ज़रूरतें हैं वो अलग है, ठीक है। यानी कि रियो सम्मेलन में यह बात खुलकर सामने आ गई थी कि उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध के जो देश हैं इन आ, इनके सामने जो समस्याएँ और जो चुनौतियां हैं वो अलग अलग है। उत्तरी गोलार्ध के जो देश हैं ये विकसित और धनी देश हैं, और जो दक्षिणी गोलार्ध के देश हैं ये गरीब और विकासशील देश हैं। अब देखो यहाँ पे बना के आपको समझाने की कोशिश की है। देखिए ये मान लीजिए ग्लोब है, ये ऊपर वाला उत्तरी हो गया, नीचे वाला दक्षिणी हो गया, ठीक है। ये धनी देश हैं, ये नीचे वाले जो ये गरीब देश हैं, ये विकसित है, ये विकासशील है। यहाँ पे आपको समझाया है इस तरीके से। इसके बाद देखो उत्तरी गोलार्ध के जो जो देश हैं इनकी मुख्य चिंता क्या है ये समझिए। इनकी मुख्य चिंता है ओजोन परत में छेद हो गया है, जिससे कि जलवायु परिवर्तन हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग की समस्या आ रही है, ये इनकी मुख्य चिंता है, ग्लोबल वार्मिंग वगैरह। लेकिन जो दक्षिणी गोलार्ध के देश हैं इनकी मुख्य चिंता क्या है? इनकी मुख्य चिंता है कि आर्थिक विकास जो है वो कैसे किया जाए, अपनी जनता को गरीबी से कैसे निकाला जाए, गरीबी कैसे ख़त्म किया जाए, पर्यावरण मैनेजमेंट कैसे किया जाए, ये इनकी चिंता है। तो आप यहाँ से ये समझ गए होंगे कि दोनों गोलार्धों के देशों की अपनी अलग चुनौती और अलग समस्याएं हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, रियो सम्मेलन में जलवायु परिवर्तन पे, जैव विविधता, ठीक है, वानिकी के संबंध में कुछ नियमाचार निर्धारित हुए, कुछ रूल्स बनाए गए और इसमें एजेंडा 21 के रूप में इसका विकास के कुछ उपाय सुझाए गए। अब ये कई बार पेपर में आ जाता है शॉर्ट क्वेश्चन में कि बताइए एजेंडा 21 क्या है। तो एजेंडा 21 के तहत आप ये बता सकते हो कि इसमें विकास करने के मतलब तरीके ये बताए थे कि विकास ऐसा हो जिससे कि आप विकास तो करें लेकिन पर्यावरण को पॉल्यूशन मतलब नुकसान जो है पर्यावरण में पॉल्यूशन जो है वो कम हो, ठीक है। तो सम्मेलन में इस बात पर सहमति बनी कि आर्थिक वृद्धि का तरीका ऐसा होना चाहिए जिससे पर्यावरण जो है इसको नुकसान ना पहुंचे, यानी कि हमें विकास का तरीका ऐसा हो जिससे कि अपना विकास भी हो जाए और पॉल्यूशन जो है वो ज़्यादा ना हो, जिससे कि पर्यावरण को ज़्यादा नुकसान ना पहुंचे। यानी कि हमें टिकाऊ विकास का कोई तरीका ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा विकास जिसमें पर्यावरण को नुकसान कम हो उसे टिकाऊ विकास हम कह सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे एक समस्या आई, कुछ आलोचकों को आलोचक जो है उनका ये कहना है कि एजेंडा 21 जो है इसका झुकाव पर्यावरण के संरक्षण की बजाय आर्थिक वृद्धि की ओर ज़्यादा है। यानी ये कहते हैं लोग, आलोचक कहते हैं कि एजेंडा 21 जो था इसमें क्या था कि पर्यावरण की बातें कम थी, इसमें ज़्यादा जो बातें थी वो आर्थिक विकास की थी कि आर्थिक विकास को कैसे किया जाए। तो ये भी एक समस्या बन के आई है। telegram group जरूर ज्वाइन करना, class twelfth ESP new group के नाम से हमारा टेलीग्राम पे ग्रुप है, ठीक है। आगे देखते हैं विश्व की साझी संपदा, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके पेपर में सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता पूछा जाता है ज़्यादातर। ये हमेशा लॉन्ग क्वेश्चन में ही आता है, अगर आता है तो शॉर्ट क्वेश्चन नहीं आता है यहाँ से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं।
क्या होता है विश्व की साझी संपदा, तो समझिए। देखिए साझी संपदा ऐसे संसाधन को कहते हैं जिन पर किसी एक का नहीं बल्कि पूरे समुदाय का अधिकार हो, ठीक है। साझी संपदा, जैसे कि मैं अगर आपको एग्जांपल दूं तो जैसे कि मान लो कोई जॉइंट फैमिली होती है तो जॉइंट जॉइंट फैमिली के अंदर जो चूल्हा होता है वो सभी का होता है, कोई भी मतलब उस पर खाना वाना बना सकता है, उस पर किसी एक का अधिकार नहीं होता, ठीक है। चरागाह जो है कोई भी वहाँ पे अपने जानवरों को ले जा सकता है, चरा सकता है। मैदान की बात करें तो वो मैदान भी साझी संपदा में आती है, किसी एक की वो पर्सनल संपत्ति नहीं मानी जाएगी। कुआं जैसे होता था, अब तो कुएं का चलन खत्म हो गया है, गाँव वगैरह में जो कुएं होते थे वो उसको हम साझी संपदा मान सकते हैं। नदी जो हो गई वो साझी संपदा हो गई, ठीक है। कोई ये नहीं कह सकता कि ये नदी मेरी है, नदी जो है वो सबके लिए है, तो ये ठीक है, ये तो हो गई हमारी साझी संपदा। लेकिन अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है वैश्विक संपदा या फिर मानवता की साझी विरासत, यानी विश्व में भी कुछ ऐसे स्थान है, ऐसी जगह है, कुछ ऐसी चीजें हैं जिसपे देखिए विश्व में भी कुछ ऐसी स्थान है जिसे हम साझी संपदा के रूप में देखते हैं। तो देखते हैं, समझते हैं इसे। देखिए विश्व के कुछ हिस्से और कुछ क्षेत्र किसी एक देश के क्षेत्राधिकार से बाहर होते हैं, इसलिए इनके प्रबंधन यानी इनके जो मैनेजमेंट होता है वो भी साझे तौर पे किया जाता है, यानी अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के द्वारा उसको उसकी जिम्मेदारी रखी जाती है। इन्हें वैश्विक संपदा या मानवता की साझी विरासत कहा जाता है, ठीक है। वैश्विक संपदा या मानवता की साझी विरासत। एग्जाम्पल देखो इसका, आपको एग्जाम्पल से समझ में आएगा। जैसे हमारा वायुमंडल है, वायुमंडल जो है वो सभी देशों के लिए, कोई ये तो नहीं कह सकता ये मेरा है या हमारा है, इस पर हमारा अधिकार है, ऐसा नहीं। तो ये क्या हो जाएगा, इसे हम वैश्विक संपदा के रूप में देखेंगे या फिर मानवता की साझी विरासत। बाहरी अंतरिक्ष जो है वो सबका है, अंटार्कटिका पे भी है, पर अंटार्कटिका पे थोड़ा सा कुछ देश अपना अपना अधिकार बताते हैं, लेकिन ये भी एक साझी संपदा है। समुद्री सतह जो है वो भी साझी संपदा है। देखिए ये जो वैश्विक संपदा है इसकी सुरक्षा के लिए कुछ संधियां की गई है, यानी कुछ ट्रीटी की गई है। जैसे कि संधि में पेपर में अगर आ जाए तो आपको याद रखना है कि अंटार्कटिका संधि हुई थी एक, एक मॉन्ट्रियल न्यायाचार हुआ था और एक अंटार्कटिका पर्यावरण न्यायाचार हुआ था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारी, ये क्वेश्चन आपके पेपर में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए समझ समझो इसे, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। देखिए क्या है कि साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारी, यानी सभी के जिम्मेदारी तो है लेकिन अलग अलग। देखिए पर्यावरण को लेकर उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध के देशों के रवैये में अंतर है। अंतर क्यों है? अंतर इसलिए है क्योंकि उत्तरी गोलार्ध के जो देश हैं वो विकसित देश हैं और पर्यावरण को लेकर उसी रूप में चर्चा करना चाहते हैं उत्तरी गोलार्ध के देश, जिस दशा में पर्यावरण जो है आज के समय में मौजूद है।
ये देश चाहते हैं कि पर्यावरण संरक्षण में हर देश की बराबर की हिस्सेदारी निभाई जानी चाहिए हर देश के द्वारा, ठीक है। लेकिन दक्षिणी गोलार्ध के जो विकासशील देश हैं वो ये चाहते हैं कि पर्यावरण को ज़्यादा नुकसान जो है वो विकसित देशों ने पहुंचाया है, तो ऐसे में जिम्मेदारी भी ज़्यादा कौन निभाए, विकसित देश। तो यहाँ पे आ जाता है विवाद। अब समझिए, देखिए क्या है, देखिए मैं यहाँ पे गोलार्ध बना देता हूँ बीच में से। ये नॉर्थ वाले आपको पता है वो देश हैं जिन्होंने विकास कर लिया है, इन्होंने बहुत औद्योगिकरण किया है, बहुत पॉल्यूशन फैलाया है अपने समय में। लेकिन जो दक्षिणी गोलार्ध के देश हैं इन्होंने तो अभी अपना डेवलपमेंट इनका शुरू हुआ है, ये डेवलपिंग कंट्रीज है, ठीक है। यहाँ पे औद्योगिकरण अभी शुरू हुआ है, उस लेवल पे नहीं पहुंचा। तो ज़्यादा पॉल्यूशन की बात करें तो किसने फैलाया, तो जो उत्तरी गोलार्ध के देश हैं उन्होंने। लेकिन जो उत्तरी गोलार्ध के देश हैं वो इस बात को मानने को तैयार नहीं है। वो ये कहते हैं आज की डेट में, आज के समय में पर्यावरण जैसी स्थिति में है उसमें सभी अपनी जिम्मेदारी बराबर निभाएं, चाहे दक्षिण गोलार्ध के देशों ने कम पॉल्यूशन फैलाया उससे मतलब नहीं है, वो कह रहे हैं बराबर। यहीं पे आ जाता है विवाद, ठीक है। दक्षिणी गोलार्ध के देश कहते हैं कि तुमने ज़्यादा नुकसान पहुंचाया तो ज़्यादा भरपाई तुम्हें करनी चाहिए, हम क्यों करेंगे, क्योंकि हमने तो ज़्यादा नुकसान पहुंचाया नहीं। समझ गए हो, इसीलिए कहा जाता है इसमें। आगे देखिए, अगर ये आपको समझ में आ गया तो आगे अच्छे से समझिए। देखिए तो ये कहते हैं दक्षिणी गोलार्ध के देश कि विकासशील देश जो है वो ये चाहते हैं कि पर्यावरण को ज़्यादा जो दक्षिणी गोलार्ध के देश चाहते हैं, जो विकासशील देश हैं, कि जो पर्यावरण को ज़्यादा नुकसान जो है वो विकसित देशों ने पहुंचाया है, इसलिए ज़्यादा भरपाई भी कौन करे, विकसित देश करें, ठीक है। तो विकासशील देश तो अभी औद्योगिकरण की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, इन पर बैन लगाना, प्रतिबंध लगाना, ठीक है, ये सही नहीं है, ऐसा कहते हैं ये देश। इसी कारणवश 1992 में जो रियो सम्मेलन था उसमें यह प्रस्तावित किया गया था और मान भी लिया गया था कि इसी सिद्धांत को ही हम मानेंगे, साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारी। उसमें ये बात मान ली गई कि ठीक है भाई, जिसने ज़्यादा नुकसान पहुंचाया उसे भरपाई ज़्यादा करनी चाहिए, जिसने कम पहुंचाया उसको कम करनी चाहिए, लेकिन जिम्मेदारी सभी की है, यानी साझी जिम्मेदारी है। कोई ये ना बोले कि भाई हमारी जिम्मेदारी नहीं है, साझी लेकिन अलग अलग जिम्मेदारी। आई होप आपको समझ में आया, और समझ में आया तो आप कमेंट में ज़रूर बताना मुझे, ठीक है, क्योंकि काफ़ी आसान शब्दों में समझा रहा हूँ बिल्कुल। अब बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के नियमाचार। कुछ रूल्स वगैरह बनाए गए थे भाई जिससे कि कुछ बेहतर हो सके। देखते हैं क्या हुआ। UNFCCC 1992, United Nation Framework Convention on Climate Change. भाई हो सकता है आपके पेपर में ये फुल फॉर्म पूछ ले, एक बार ये आया हुआ है प्रीवियस ईयर के, मैंने कई सारे क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा रखे हैं, आप प्लेलिस्ट में ढूंढना, पिछले 10-12 साल के पेपर हैं उसमें, तो उसमें देखोगे तो ये क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है कि बताइए UNFCCC का फुल फॉर्म क्या है, तो United Nation Framework Convention on Climate Change, ठीक है।
जलवायु के परिवर्तन से संबंधित संयुक्त राष्ट्र संघ का जो नियमाचार है यूएनएफसीसी, इसमें भी कहा गया है कि इस संधि को स्वीकार करने वाले देश अपनी क्षमता के अनुरूप पर्यावरण के अपक्षय में अपनी हिस्सेदारी के आधार पर साझी परंतु अलग अलग जिम्मेदारी निभाते हुए पर्यावरण की सुरक्षा करें। यानी इन्होंने भी मान लिया है कि जिस देश ने जैसा नुकसान पहुंचाया है वो अपनी क्षमता के अनुसार पर्यावरण की जो सुरक्षा है उसको करने की जिम्मेदारी निभाए। ठीक है, आगे देखते हैं। इस नियमाचार को स्वीकार करने वाले देश इस बात पे सहमत थे कि ऐतिहासिक रूप से भी और मौजूदा समय में भी जो ग्रीन हाउस गैसें हैं, जो कि खतरनाक गैसें मानी जाती है, इसके उत्सर्जन उत्सर्जन में सबसे ज़्यादा जो भूमिका है वो विकसित देशों की है, यानी नॉर्थ वाले देशों की है। ठीक है, तो विकासशील देशों की अगर हम बात करें तो प्रति व्यक्ति उत्सर्जन क्षमता इनकी, हमारे जैसे जैसे दक्षिण गोलार्ध के जो विकासशील देश हैं उनकी जो प्रति व्यक्ति उत्सर्जन क्षमता है ये जो ग्रीन हाउस गैसों की, वो काफ़ी कम है। ठीक है, इस कारण चीन, भारत और अन्य विकासशील देशों को क्योटो प्रोटोकॉल के बाध्यता से अलग रखा गया। अब क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, कई बार ये आ जाता है। तो देखिए क्योटो प्रोटोकॉल क्या था, एक समझौता था। ठीक है, उस समझौते में ये एक लिमिट रखी गई थी कि भाई हम इन जो देश हैं उन्हें ये जो ग्रीन हाउस जैसी खतरनाक गैस है उसका उत्सर्जन धीरे धीरे कम करना है। ठीक है, तो इसीलिए भारत जैसे देश, चीन जैसे देश, इनको थोड़ी छूट दे दी थी कि अभी आप उस लेवल पे नहीं पहुंचे हो, आपने तो अभी औद्योगिकरण की करना शुरू करा है, डेवलप आप हो रहे हो, तो आपको थोड़ी छूट दे दी जाती है बाकी देशों को, लेकिन उसमें आ, उनके अनुसार चलना था। ठीक है, तो क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, कई बार पेपर में आ जाता है और ये आता है तो दो नंबर के क्वेश्चन में आता है क्योंकि ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, तो ये देखिए समझाता हूँ। क्योटो प्रोटोकॉल जो है एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, एक इंटरनेशनल समझौता इसे कहो। इसके अंतर्गत क्या है, औद्योगिक देशों के लिए ग्रीन हाउस गैस जो है उसके उत्सर्जन को कम करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया कि उस उसका उत्सर्जन जो है कम किया जाए। इसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसें हैं, मीथेन जैसी गैस है, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन है, क्योंकि ऐसा माना जाता है जो मीथेन और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन है कहीं ना कहीं ये ग्लोबल वार्मिंग जो है उसको बढ़ाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन आ जाता है, मैं आपको बताना वहाँ पे भूल गया था, यहाँ बता देता हूँ ग्लोबल वार्मिंग का पूरा किस्सा क्या है। देखिए सूर्य हमको क्या देता है, प्रकाश देता है, सूर्य की हमें रोशनी मिलती है। ठीक है, सम, समझो इसे। तो यहाँ पे क्या है, आसमान में, आकाश में एक एक परत है, एक गैस है जिसको हम बोलते हैं ओजोन। ठीक है, ओजोन गैस की एक परत है। क्या होता है, सूर्य की जो रोशनी होती है वो हमारे पास छन कर आती है। जैसे आप देखते हो ना, जब हम चाय को बनाते हैं उसको छानते, छन्नी लगा के छानते हैं, जिससे कि चाय पत्ती वगैरह या जो अदरक वगैरह जो भी है वो ऊपर रह जाए और नीचे चाय जाए केवल। ठीक है, ठीक इसी तरीके से उस छन्नी का काम करती है ओजोन गैस। समझिए, जो सूर्य की रोशनी आती है पृथ्वी पर हमारे पास, वो इसमें से छन कर आती है, तो जो सूर्य की किरणें होती है, यूवी रेज बोलते हैं जिसको, यानी अल्ट्रावायलेट किरणें, जिसको हम हिंदी में पराबैंगनी किरणें कहते हैं, ठीक है। तो ये जो यूवी रेज होती है, अगर ये मान लो सूर्य से डायरेक्ट आ जाए, मान लो यहाँ पे ये ओजोन परत ना हो, सूर्य की रोशनी अगर डायरेक्ट आ जाए, ये किरण डायरेक्ट हमारे ऊपर आ जाए, तो कैंसर जैसी बीमारी हो सकती है, आंखों में मोतियाबिंद हो सकता है, बीमार हो सकता है व्यक्ति, मतलब बहुत घातक होती है, बहुत नुकसानदायक होती है। तो ऐसे में ये जो यू ये जो ओजोन परत है, ये हमारी रक्षा कर देती है सूर्य की किरणों से, समझ रहे हो। तो अब क्या है, हुआ क्या कि अंटार्कटिका में ऐसा वैज्ञानिकों ने पाया कि जो सूर्य की किरणें हैं, जो नीचे मान लीजिए अंटार्कटिका है, अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन परत में छेद देखा गया। अब वहां पे क्या है, छेद हो गया है ओजोन परत में। अब ओजोन परत में छेद हो गया तो सूर्य की रोशनी जो है अब डायरेक्ट आ रही है। अब जब सूर्य की रोशनी डायरेक्ट आएगी तो हीट जो है, टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। अब अंटार्कटिका जो है वो पूरा बर्फ से ढका हुआ है, आपको पता ही है ये। तो जब ज़्यादा तेज रोश रोशनी या हीट पड़ेगी, टेम्परेचर बढ़ेगा, तो बर्फ़ जो है वो पिघलेगी। बर्फ़ पिघलेगी तो क्या नुकसान होगा, जो जल का स्तर है वो बढ़ेगा। तो जो जो आसपास के देश होंगे, आप मैप में देखना कभी ग्लोब में या वर्ल्ड मैप में, जो आसपास के देश होंगे तो कहीं ना कहीं उनको नुकसान हो जाएगा। हालांकि ये नुकसान केवल आसपास के देशों को नहीं, इनको तो पहले होगा, बाकी नुकसान तो दुनिया भर के लिए एक तरह से, लेकिन ये चीज़ें पाई गई है, ठीक है। तो यही ओजोन परत है और यही ग्लोबल वार्मिंग का कारण है। और ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रही है, पॉल्यूशन आप समझ ही रहे हैं कितना ज़्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, तो ये सब है। तो ये मैं आपको छोटा सा टॉपिक बताना भूल गया था, बट यहाँ पे समझ जाओ। अब बात करते हैं साझी संपदा। ऐसी संपदा जिन पर किसी समूह के प्रत्येक सदस्य का स्वामित्व हो, उसको हम साझी संपदा कहते हैं। ऐसे संसाधन के उपयोग तथा रखरखाव में हर सदस्य को समान अधिकार प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो ये आ जाता है, शुरू में भी समझा दिया था लेकिन यहाँ दोबारा समझा दिया। अब बात करते हैं वन प्रांतर। ये आपकी NCERT में बॉक्स में दिया हुआ टॉपिक है, कभी पेपर में आया नहीं है बट हो सकता है आ जाए। ये अच्छा टॉपिक है इसलिए मैंने सोचा आपको बता देता हूँ। देखिए वन प्रांतर क्या होता है, आप कभी गांव वगैरह में जाते होंगे तो आपको पता होगा कि गांव में क्या होता है, पुराने समय में कुछ पेड़ ऐसे होते थे उनको ना पवित्र माना जाता था, ठीक है। ऐसा माना जाता था कि इन पेड़ों में ईश्वर का वास है, इसलिए उनको कभी काटा नहीं जाता था। लोग वहाँ पे जाते थे, जल चढ़ाते थे, पूजा करते थे, ठीक है। क्यों करते थे? क्योंकि उनको लगता था कि यहाँ पे देवी देवताओं का वास है। इस इन जगहों को वन प्रांतर कहते हैं। हर गांव में ऐसा होता है, अक्सर गांव में हमें ऐसे स्थान देखने को मिलते हैं। वन प्रांतर को अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से जानते हैं। अब हमारे गाँव में उसको बोलते हैं थान, ठीक है। हमारे गांव में क्या बोलते हैं उसको? थान। आपके गांव में क्या बोलते हैं आप कमेंट में बता सकते हैं, बाकी मैं आपको बता देता हूँ। राजस्थान में ऐसे स्थान को वानी कहते हैं, झारखंड में जहरा या फिर सरना कहते हैं, मेघालय में लिंगदोह कहते हैं, केरल में काव कहते हैं, उत्तराखंड में जो है थान या देवभूमि कहते हैं, ठीक है।
और महाराष्ट्र में इसको देव देव रहितस कहते हैं। पर्यावरण के मसले पर भारत का पक्ष, देखिए क्या है कि भारत ने 2002 में क्योटो प्रोटोकॉल पे हस्ताक्षर किए, क्योंकि भारत को क्योटो प्रोटोकॉल जब आया था तो उसमें छूट दी गई थी। ऐसा माना जाता है कि भारत और चीन भी जल्दी ही ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में आगे नजर आएंगे, क्योंकि तेजी से डेवलप हो रहे हैं दोनों। भारत का कहना है कि ग्रीन हाउस गैसों को कम करने में सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी विकसित देशों की होनी चाहिए। भारत का ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन जो है वो काफ़ी कम है, मतलब उनके मुकाबले तो बहुत कम है। अगर सन 2000 तक की बात करें तो 0.9 टन था, ठीक है, और 2030 तक ज़्यादा ज़्यादा 1.6 टन हो जाएगा, जो कि मतलब विकसित देशों के मुकाबले तो बहुत ही कम है। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि भाई कम है तो हम मतलब पर्यावरण के लिए काम नहीं करेंगे, हमने पर्यावरण के लिए काम करने शुरू कर दिए हैं, ठीक है, हमारी सरकार ने शुरू कर दिया। क्या काम शुरू करा है सबसे पहले ये देखिए, तो भारत सरकार द्वारा पर्यावरण को संरक्षण देने के लिए उठाए गए कदम। भारत ने अपनी नेशनल ऑटो फ्यूल पॉलिसी में बदलाव करा। भारत में स्वच्छता, जो स्वच्छ ईंधन है उसका उपयोग अनिवार्य कर दिया, ठीक है। सीएनजी पे गाड़ियां चलाने की परमिशन दे दी कि अब सीएनजी पे चलाओ, सीएनजी से क्या है पॉल्यूशन नहीं होता है। 2001 में ऊर्जा संरक्षण अधिनियम जो है वो पारित कर दिया। 2003 में बिजली अधिनियम पारित कर दिया, ठीक है। स्वच्छ कोयले के उपयोग को बढ़ावा दिया जाने लगा। यहाँ पे बायोडीजल का प्रयोग को मंजूरी मिली। अभी बायोडीजल बड़े लेवल पे नहीं है, छोटे लेवल पे, पर ऐसा माना जा रहा है शुरुआत हो गई है। और पेट्रोल में एथेनॉल, आपने सुना होगा, पेट्रोल में एथेनॉल को मिला के गाड़ी चलाई जाने लगी है, ठीक है। एथेनॉल की मात्रा भी कम करी गई है, लेकिन 2025 तक उसको बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है और ऐसा माना जाने लगा है कि आने वाले समय में और ज़्यादा कर दिया जाएगा। एथेनॉल वगैरह जो है वो गन्ने के गन्ने वगैरह से उससे बनाया जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, आपको पता है ईवी जो वाहन होता है, इलेक्ट्रॉनिक वाहन, उनको मंजूरी मिल गई है। अब आप देख रहे हो बाइक भी, स्कूटी भी, रिक्शे भी और कई गाड़ियाँ जो है अब धीरे धीरे इलेक्ट्रॉनिक की जा रही हैं। तो लोग इलेक्ट्रॉनिक की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं ताकि पॉल्यूशन कम हो। रसोई गैस का प्रोत्साहन दिया जा रहा है, क्योंकि एलपीजी पहले क्या होता था, चूल्हे पे यानी लकड़ी जला के या उपले जला के उस पर गांव वगैरह में खाना बनाया जाता था, लेकिन अब उस, उस वाले चूल्हे का रिवाज खत्म करके सिलेंडर एलपीजी पे आने लगे हैं सब। तो ये कुछ बदलाव हैं जो भारत ने किए हैं जिससे कि पर्यावरण में पॉल्यूशन जो है वो कम हो। अब बात करते हैं पर्यावरण आंदोलन की। तो देखिए पर्यावरण आंदोलन, ऐसे लोग जो पर्यावरण के प्रति बहुत ज़्यादा सचेत होते हैं, जागरूक होते हैं, जो लोग पर्यावरण को हानि से बचाना चाहते हैं, ऐसे लोगों ने पर्यावरण के संरक्षण के लिए कई सारे आंदोलन चलाए हैं, जिसको हम पर्यावरण आंदोलन के नाम से जानते हैं। ऐसे आंदोलन जो है वो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तर पर चलाए गए हैं। आज पूरे संसार में पर्यावरण आंदोलन जो है एक बहुत ही जीवंत और विविधतापूर्ण और ताकतवर आंदोलन बन गया है। दुनिया भर में पर्यावरण को लेकर आंदोलन चलते हैं। ये आंदोलन अलग अलग देशों में अलग अलग मुद्दों पे चल रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए आपके सामने रखा हुआ है, ध्यान से देखिए। जैसे वनों की कटाई के खिलाफ चल रहा है चिले में, इंडोनेशिया में, भारत में, खनन के खिलाफ दक्षिणी गोलार्ध के देशों में, बांध के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया में चला था। तो ये कुछ एग्जाम्पल हो जाएंगे। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के खिलाफ भी विभिन्न देशों में आपको आंदोलन देखने को मिलते हैं।
बहुत ही सिंपल है, कुछ भी यहाँ पे नहीं है ऐसा जो आपको समझ में ना आए। दक्षिणी देशों में Mexico Mexico, Chile, Brazil, Malaysia, Indonesia, Africa और भारत में यहाँ पे वन आंदोलन चले हैं, ठीक है, वनों को बचाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे वनों की कटाई ज़्यादा हो रही थी, तो इसीलिए वनों की कटाई का यहाँ पे क्या हुआ है, विरोध हुआ है, ठीक है। इसके बाद है खनिज उद्योग। आपको पता है खनिज उद्योग जो है पृथ्वी पे एक ताकतवर उद्योग है। इसमें क्या होता है, धरती का खनन किया जाता है। अब खनन में क्या होता है, कुछ केमिकल्स ऐसे होते हैं जो मतलब निकलते हैं, जिसकी वजह से क्या है वहाँ पे मतलब जो धरती है वो दूषित हो जाती है, यानी इससे भूमि और जल दोनों ही मतलब प्रदूषित होते हैं, ठीक है, दोनों को प्रदूषित करता है। स्थानीय वनस्पति जो होती है आसपास की, उसका विनाश हो जाता है, इस कारण लोगों को विस्थापित होना पड़ता है, नुकसान होता है। तो इसीलिए खनिज उद्योग का भी दुनिया भर में आप देखोगे तो इसकी आलोचना और विरोध आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए आपके सामने है फिलीपींस वाला, ये आई थिंक दोबारा आ गया है, ये मैंने आपको करा दिया था, ठीक है। बांध के खिलाफ भी आंदोलन चले हैं, ये दो तीन स्लाइड इसमें रिपीट हो गई गलती से, माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए, पर डोंट वरी, ये मूलवासी टॉपिक जो है इस पे फोकस करो आप, भूलो उसे। ये जो है ये आपके कई बार शॉर्ट में दो मार्क्स के क्वेश्चन में, कई बार ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ जाता है सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन में, ठीक है। तो मूलवासी जो है बिल्कुल याद करके जाना, पूछा जाता है इस चैप्टर से। तो मूलवासी लोग कौन होते हैं? तो मूलवासी लोगों को, ऐसे लोगों को वंशज माना जाता है जो किसी मौजूदा देश में बहुत दिनों से यानी कई पीढ़ियों से रहते चले आ रहे हैं, फिर किसी दूसरे देश की संस्कृति वाले जातीय मूल के लोग आए, वहाँ पे आके बस गए और इन लोगों को अपना गुलाम बना लिया। मूलवासी जो है आज भी अपनी संस्कृति और परंपरा के अनुसार जीते हैं, ठीक है। अपने खास मतलब इनका जिंदगी जीने का एक अपना एक अलग और एक खास तरीका है, उस तरीके से ही रहते हैं। दुनिया भर में आज के समय में मूलवासी जो है वो रहते हैं। इनका रहन सहन, संस्कृति, इनका पहनावा, इनके विचार काफ़ी मतलब आपको देखोगे तो दुनिया भर में, चाहे पूरी दुनिया में कहीं पे भी मतलब मूलवासी हों, किसी भी देश में हो, तो इनके रहन सहन, इनकी संस्कृति, इनका पहनावा, इनके विचार जो है वो एक जैसे होते हैं, ठीक है। दुनिया में चाहे वो भारत के मूलवासी हों या वो अफ्रीका के मूलवासी हों, एक जैसे ही रहते हैं। ये अपनी परंपरा और अपनी संस्कृति को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं, ठीक है। अब मूलवासियों से संबंधित कुछ आंकड़े देखिए। ऐसा माना जाता है कि दुनिया भर में 30 करोड़ मूलवासी रहते हैं। फिलीपींस में 20 लाख के करीब, चिले में 10 लाख, बांग्लादेश में 6 लाख, जो नॉर्थ अमेरिका है यहाँ पे 3 लाख पचास हज़ार, साढ़े तीन लाख जिसे हम कहेंगे, और जो उत्तरी सोवियत है यहाँ पे 10 लाख, इतने मूलवासी रहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं मूलवासियों की समस्या। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि मूलवासियों की समस्या बताइए, ऐसे भी आ जाता है क्वेश्चन। तो देखिए, समानता के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है इन्हें, क्योंकि इनको जो बाकी लोग हैं, सभ्य लोग हैं, वो इनको अलग नज़रिए से देखते हैं, ठीक है, तो ये सही नहीं है। फिर विकास के लिए संघर्ष, क्योंकि ये जंगलों से जुड़े हुए, जंगलों में रहते हैं, ज़्यादातर जंगलों के आसपास रहते हैं, अपने अलग सभ्यता अलग संस्कृति के तरीके से रहते हैं, तो इन्हें विकास के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। मूलवासी लोगों को स्वतंत्र पहचान की इन्होंने मांग करी है। मूलवासी अब जिस स्थान पे रहते हैं वहाँ पे अपने हक की मांग करते हैं। कई बार जंगलों से इनको उजाड़ दिया जाता है, इनको भगा दिया जाता है, इनको विस्थापित कर दिया जाता है, ठीक है, तो ये जंगलों को ना उजाड़ने की मांग करते हैं। और इनके जीवन में दखल अंदाजी अगर कोई करता है तो वो इनको पसंद, इस चीज़ को पसंद नहीं करते और ये मांग करते हैं कि इनके जीवन में दखल अंदाजी ना की जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है वो ख़त्म हो जाता है और काफ़ी लंबा वीडियो बन गया है, बट आपको सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इस चैप्टर की जो है वो बता दी। वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट कर दिया करें, शेयर कर दें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।